हेलो एवरीवन, तो चलिए आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ के साथ हम आगे चलते हैं। उत्कृष्ट शैक्षणिक प्रबंधन के लिए डी डबल ए डी यानी कि डैड पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो वो है शिप्रा दुरेजा, जिन्हें डैड पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। इसके साथ ही हम आपको कुछ मेन मेजर पॉइंट्स भी बताएंगे। पहला है राष्ट्रीय ऊर्जा संस्करण पुरस्कार 2021 किस हवाई अड्डे को मिला है? तो ये राष्ट्रीय ऊर्जा संस्करण पुरस्कार मिला है हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। सुशीला देवी पुरस्कार 2021 से किस प्रसिद्ध लेखिका को सम्मानित किया गया है? तो वो है अनुकृति उपाध्याय, जो एक प्रसिद्ध लेखिका हैं। छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला है? तो ये मिला है नीलमणि फूकन को। चलिए आगे देखते हैं। डीआरडीओ ने बॉर्डर सर्वेलेंस सिस्टम बैंक तकनीक सौंपने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये समझौता किया गया है पारस रक्षा और अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के साथ। यहाँ डीआरडीओ के बारे में आपको बताते हैं। डीआरडीओ है defence research and development organisation. इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी और इसका हेड ऑफिस दिल्ली में है। नेक्स्ट है यूको बैंक के नए प्रबंधक निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? तो सोम शंकर प्रसाद जी को यूको बैंक के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के तौर पर नियुक्त किया गया है। यूको बैंक के बारे में आपको बता दें कि इसकी स्थापना 1943 में हुई थी और इसका हेड ऑफिस कोलकाता में है। यूको बैंक का एक टैगलाइन है जो है ऑनर्स योर ट्रस्ट। चलिए आगे देखें। हाल ही में किस देश ने दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन का उद्घाटन किया है? तो वो है चीन, जिसने दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन का उद्घाटन किया है। यहाँ पर भारतीय रेलवे से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है कि भारतीय रेलवे की प्रथम महिला रेलवे ड्राइवर सुरेखा यादव थी। भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना मार्च 1905 में की गई थी और सबसे पुराना भाप इंजन है फेरी क्वीन। विश्व का पहला प्लेटफॉर्म टिकट लाहौर पाकिस्तान में जारी किया गया था। इससे पहले कभी भी प्लेटफॉर्म टिकट नहीं होती थी। आगे पूछा गया है कौन सा राज्य देश का पहला एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य बन गया है? तो वो है हिमाचल प्रदेश, जिसे देश का पहला एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य बना दिया गया है। यहाँ आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश भारत का पहला 100% टीकाकरण वाला राज्य बन गया है और भारत का पहला 100% टीकाकरण वाला केंद्र शासित प्रदेश है अंडमान निकोबार। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में। Thank you.